नमस्कार हिमाचुल अभ्योवी की रेडियो गुलेटन के साथ मैं भावन ठाकूर पेश हैं आप तक के परमुक्ष समाचार सबसे पहले हेड्लाइन्स केंदर से मिली 30 करोड की मदद लोटाई जाएगी सुख सरकार अपने संसाधनों से बनाईगी नालगड मेडिकल डिवाइस पा सुख सरकार पर कंगना का बड़ा हमला संसद में बोली कांग्रेस सरकार के कारण त्रासदी से बाहर नहीं निकल पाया परदेश मौसम और रास्ती की स्थिती देखकर करवाई जाएगी किन्न और कैलाश यात्रा पहले होगा सर्वे हाटीसी में अब 100-100 रुपए में बनेंगे स्मार्ट, ग्रीन और सम्मान कार्ड अधिसूचना जारी हिमाचन में मनाया कारगिल विजे दिवस शहादत देने वाले 52 वीर सपूतों को किया याद सिर्मोर में विकासकारें में सरकारी धनराशी के दुरुपयों पर दो पंचायत परधान सस्पेंट अब समचार विस्तार से हिमाचन परधेश के हितों को प्राथमिक्ता देते हुए राजसरकार ने जिला सोरन के नालगड में मेडिकल डिवाइस पारक अपने संसाधरों से बनाने का निर्ने किया है राजसरकार ने 265 एककट भूमी पर 350 करोर रुपई की लागत से बनने वाली इस योजना के लिए केंदर सरकार से मिले 30 करोर रुपई लोटाने का निर्ने लिया है परधेश सरकार यदि इस राशी को वापस नहीं करती तो राज्ये को कई आर्थिक नुकसान होंगे मड़ी लोगसभा सीट से सांसत कंगना रनौट ने लोगसभा में हिमाचल की कॉंग्रेस सरकार पर जम कर हमला बोला बजट पर बोलने के लिए लोगसभा में खड़ी हुई कंगना ने सुक्कु सरकार को ब्रष्ट बताया कंगना रेनोट ने कहा कि पिछले साल हिमाचल परदेश में बड़ा प्राकरतिक संकट आया बाड से जान और माल का भारी नुकसान हुआ मगर भरष्ट सरकार की वज़ा से हिमाचल त्रासदी से बाहर नहीं निकल पाया जनजातिय जिले में 1-26 अगस तक होने वाली किनर कैलाश यात्रा से पहले सर्वे टीम रास्ते का निरिक्षन करेगी पूर्णी मार्ग का निरिक्षन करने के बाद मौसम और मार्ग की स्थिती को देखते हुए आगामी निर्णय लिया जाएगा यात्रा को लेकर SDM कलपा डॉक्टर शेशांत गुपता की अध्यक्षता में हुई बैठक में चर्चा की गई SDM ने विभागों के अधिकारियों को निर्देश दिये कि यात्रा को सुरक्षित और सुगम बनाने के लिए तैयारियां समय रहते पूरी होनी चाहिए शेश समझार ब्रेक के बाद आपके स्वास्तिका प्रहरी श्रीम पालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल हिमाचल पत्परिवान निगम की बसों में किराय में छूट के लिए बनाए जाने वाले स्मार्ट, ग्रीन और सम्मान कार्ड महंगे हो गए हैं परतेक कार्ड को बनाने के लिए अब 50 रुपए ज्यादा शुल्क होंगे पहले कार्ड 50-50 रुपए में बनाए जाते थे लेकिन अब 100-100 रुपए में बनाने होंगे वहीं कार्ड की अबधी भी 2 साल से घटा कर 1 साल की गई है BOD के फैसले के बाद अधी सूचना जारी कर दी गई सभी मंडलिय प्रबंध को सर्कुलर भी जारी किया गया है हिमाचन के सभी जिलों में आज कारगिल विजो दिवस मनाया गया इस दोरान देश की रक्षा करते करते प्राणों का बलिदान देने वाले वीर सपूतों को जगा जगा शरधान जली दी गई राजस्तरिय कारेकरम शिमला के गेटरी थेटर में आयोजित किया गया यहाँ पर स्वास्ते अवं सैनिक कल्यान विभाग मंत्री करनल धनिराम शांडिल ने शहीदों के परिजनों को सम्मानित किया जिला सिर्मार की दो पंचायतों के विकास कारियों में आनियमतताओं की चलते पंचायत परधान निलंबित कर दिये गए है जिला परशाशन से प्राप्त जानकारी के अनुसार विकास खंड तिलोर धार के तहत आने वाली कठावर पंचायत के परधान महेंदर सिंग और विकास खंड शिलाई की नाया पंजोडा पंचायत के परधान लायक राम को तुरंत प्रभाव से लंबित करने के आदेश जारी कर दिये गए है इसी के साथ समाचार समाप्थुए नमस्कार